नमस्कार, राधे राधे, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? विश्वास करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज हम आप लोगों के लिए लव लाइफ से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। आपने बहुत सारे लोगों की वीडियो देखी होगी, आपने हमारी भी वीडियो देखी होगी कि आपके एक्स पार्टनर वापस कर लेंगे या आपको प्रेम मिलने वाला है। बशर्ते अभी तक अगर आपके साथ ऐसा नहीं हुआ है तब आप अपनी कुंडली को चेक कीजिए। अगर आप चेक नहीं कर पाते हैं तो आप अपनी कुंडली को चेक करवाइए। देखो, ये मैं आपको 110% गारंटी से बता सकता हूँ कि आपकी कुंडली की चीज़ें आपके ऊपर लागू होती हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। आप किसी इंसान से मिल रहे हैं और वो व्यक्ति बिछुड़ रहा है या चीट करके जा रहा है तो ये आपकी कुंडली में दोष होगा। ये पहले मैं भी नहीं मानता था, लेकिन जब से हमने ज्योतिष करना स्टार्ट किया है और हमने लोगों की बातें सुनी हैं, लोगों की कुंडलियाँ देखी हैं, तो मुझे पता लगा कि ये रियली है भाई। पहले सच में मैं भी बिलीव नहीं करता था, मैं सोचता था ये सब चीज़ें होती नहीं हैं, लेकिन अब मुझे पता है कि ये चीज़ें बिल्कुल 110% होती हैं। देखो, समझना आप, बहुत सरल भाषा में मैं समझाने की कोशिश करूँगा। आपके पंचम भाव में कुंडली में 12 भाव होते हैं, ठीक है। जैसे आपके घर में 12 कमरे होंगे ना, तो अलग-अलग रूम होता है। आपके बालक का होगा, फिर आपके वाइफ का होगा, या आपके भाई का होगा, या आपके ए, लड़की का होगा, या आपके माता-पिता का होगा कोई रूम, कोई आपके खाना खाने का, वैसी चीज़ें रहती ना, उसी प्रकार कुंडली में होता है। पहला स्थान जो होता है ना, वो शरीर के बारे में बताता है। दूसरा स्थान धन के बारे में बताता है। तीसरा इंसान आपके सुहृद मतलब भाई बहनों के बारे में बताता है। चौथा स्थान माता के बारे में, प्लस सुख सुविधाएं आपको मिलेंगी या नहीं उसके बारे में। पांचवा स्थान होता है आपके लव लाइफ का। इससे और भी चीज़ें देखी जाती हैं, लेकिन हम आपको लव लाइफ के इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हमारा आज का टॉपिक जो है ना वो लव लाइफ के ऊपर है। अगर आपके पंचम भाव में राहु बैठे हैं और शनिदेव बैठे हैं, या इनकी दृष्टि पड़ रही है या मंगल की दृष्टि पड़ रही है, जाहिर सी बात है आपको लव लाइफ में धोखा मिलेगा, ये मैं गारंटी से बोल सकता हूँ। मिल रहा होगा, कई लोगों को मिल चुका होगा। आप अगर किसी का वेट कर रहे हैं और आपकी कुंडली में अंतरदशा प्रत्यंतरदशा मंगल की चल रही है, जाहिर सी बात है आप बहुत ज़्यादा फोर्स कर रहे होंगे अपने पार्टनर के लिए, आप पागल से होंगे, वो कंडीशन हो रही होगी। अगर राहु की वजह से दिक्कत हुई है तो बड़ी मुश्किल होती है, थर्ड पार्टी इन्वॉल्व होती है। और अगर शनिदेव की वजह से प्रॉब्लम हुई है और आप सोच रहे हैं कि आपका पार्टनर वापस आ जाए, तो इसमें हो सकता है कि वो वापसी कर ले, लेकिन राहु की वजह से गया पार्टनर बहुत मुश्किल होता है कि वो रिटर्न आए। शनि की वजह से वापस तो आ जाएगा, लेकिन वो पुनः ऑन ऑफ वाली स्थिति कर लेगा।
हो सकता है उसका कोई करीबी आपके पार्टनर का, वो व्यक्ति आपके प्रति भड़का दे आपके पार्टनर को, तो वो उसकी बातों में आ जाए और वो आपसे मतलब फीलिंग टोटल समाप्त कर ले, वो स्थिति हो जाएगी। सेकंड नंबर, अगर आपकी कुंडली में बुध देव और सूर्य देव साथ में बैठे हैं, आप सोच रहे हैं कि आपको हकीकत प्रेम मिल जाए, तो हम इसमें नहीं कहेंगे, ये मेरा स्वयं का एक्सपीरियंस है कि ऐसे लोगों को प्रेम नहीं मिलता है लाइफ में। ठीक है, चलो हम आपको ये तो नॉर्मल सी बातें बता रहे हैं। कुंडली में बहुत सारी प्रॉब्लमें होती हैं जो कि देखते ही मुझे पता लग जाता है। आप अगर अपने पार्टनर के बारे में रियलिटी जानना चाहें, उसकी सत्यता सुनना चाहें, आपको कोई छोड़ के गया है तो किस कारण से गया है, वो वापस आएगा भी या नहीं आएगा, उसकी हकीकत जानना चाहें, तब आप पर्सनल संपर्क कर लें। ये बार बार का रोना आपका बंद हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि आपको उसकी हकीकत पता लग जाएगी। हम और लोगों की तरह मिसगाइड नहीं करते हैं। आप सोचो कि हम आपके मन की बता दें तो हम नहीं बताएंगे, जो सत्य होगा वही बताएंगे। अगर आपकी कुंडली में या फिर आपके फेस रीडिंग के माध्यम से आपके ए, मन की बात आएगी तो हम वो बताएं बता देंगे, और नहीं आएगी तो हम वो बता देंगे। हम और लोगों की तरह आपके मन की बात ये नहीं बताएंगे कि आपका पार्टनर वापस आ जाए। हमें आपके मन को बहलाने के लिए ये सब चीज़ें नहीं कहना है, हमारे यहाँ हकीकत बताई जाती है। चलिएगा हम मेन टॉपिक पे बात कर लेते हैं। देखो, अगर आप काफ़ी परेशान हो गए थे तो सितंबर के महीने के स्टार्टिंग में आपके लिए बहुत अच्छा समय है लव लाइफ में स्थितियाँ ठीक करने का। मेष राशि के लिए मौका मिलेगा, आपका पार्टनर आपको मौका देगा। एक वृश्चिक राशि वालों का पार्टनर भी वृश्चिक राशि वालों को मौका देगा। यहाँ पर आप चाहें तो अपनी लव लाइफ में सुधार कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड नंबर की राशि, मतलब दो राशियां हो गई हैं, मेष और वृश्चिक, जो कि मंगल की ही राशियां हैं। आप गुस्सा पर कंट्रोल करके रखना। तीसरी राशि है जिस राशि को आप और हम कन्या राशि बोलते हैं। आपका पार्टनर जो एक्स रहा है वो आपके लिए बहुत तड़फेगा, बहुत आपको मतलब फोर्स करेगा कि रिश्ते में वापस आ जाओ, और वो आपसे संपर्क करने की पूर्ण कोशिश करेगा, किसी भी राशि का क्यों ना रहे। ठीक है, चौथी राशि है जिस राशि को आप और हम धनु राशि बोलते हैं। ये देवगुरु बृहस्पति की राशि है। ये लोग भी अपने रिश्ते को पूर्ण कोशिश करेंगे, इनके जो भी पार्टनर रहेंगे कि वो रिश्ता सही हो जाए और रिश्ते को वो कंटिन्यू कर सकें। बात कर लेते हैं पांचवी राशि, जिस राशि को आप और हम वृषभ राशि बोलते हैं। आपको भी बहुत ज़्यादा प्रेम मिलने वाला है।
आपको जो छोड़ के गया था वो आपके लिए तड़फेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आपको कोई सच्चा प्यार करने वाला इंसान मिलेगा। कोई छोड़ के गया है तो उसकी फीलिंग प्रेजेंट में आपके लिए बहुत ज़्यादा रहेगी। वह बहुत ज़्यादा आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि एक बार आप मौका दे दो, वो सारी चीज़ें सही कर देंगे। बशर्ते आपको अगर सही लगे और आप अगर सिंगल हैं तो उसको लाइफ में एंट्री दे सकते हो, नहीं लगे तो फिर आप अपने अनुसार देख लेना, ठीक है। बशर्ते वो तो पूर्ण कोशिश करेंगे। बात कर लेते हैं छठवीं राशि, जिस राशि को आप और हम तुला राशि बोलते हैं। आपके भी लव लाइफ में अच्छा देखने को मिलेगा, बशर्ते आपका पार्टनर थर्ड पार्टी के चलते थोड़ा सा आपको इग्नोर करेगा। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, जो लोग अपने पार्टनर के लिए तड़फ रहे थे या उसे कॉल या मैसेज कर रहे थे, वो रिटर्न नहीं कर रहा था, तो अब आपका उससे संपर्क हो जाएगा और उसकी फीलिंग आपके लिए पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। आज हम आपको इतनी ही जानकारी देंगे, कल पुनः मिलेंगे नई वीडियो के साथ। आप अपनी रियलिटी जानने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय श्री कृष्णा।